हेलो एवरीवन, आज है 16 मई और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मोरपेन लेबोरेटरीज के बारे में। चालीस रुपए का शेयर है, तेजी जरूर आज यहाँ पर हमें देखने को मिली है। मार्केट थोड़ा सा अच्छे मूड में था, पिछले कुछ दिनों की बढ़िया पिटाई करी है मार्केट ने, बाजार ने सबको भैया पछाड़ा है, तोड़ा है। और अब बीच बीच में एक आध दिन ऐसे आ जाते हैं जहां मार्केट आपको थोड़ा सा होप दे देता है, लेकिन देखते हैं कि ये जो होप दी है आज की वो कितने दिनों तक कायम रहती है। वीडियो में डिस्कस करेंगे Morepen Lab के बारे में कि चालीस रुपए के शेयर में आखिर चल क्या रहा है, मौके हैं कि नहीं, और इनका परफॉर्मेंस के कैसा देखने को मिला है पिछले कुछ सालों में। तो वीडियो को डिस्कस करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चालीस रुपये का शेयर है मोरपेन लेबोरेटरीज का, तेजी है आज, अच्छी बात है। एक महीने में देखें तो 20 से 21 प्रतिशत तक ये टूट चुका है, भयंकर झपेट में आया था ये, 52 रुपीज से लगातार टूटना जो शुरू हुआ था 38 रुपीज तक गया था। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो मोरपेन लेबोरेटरीज के ऊपर इससे पहले भी मैंने वीडियोस बनाए थे और मैंने कहा था कि चालीस रुपए के नीचे मिले तो ही खरीदना, उससे ऊपर मत खरीदना इसको। अब चालीस के नीचे गया ज़रूर था ये, मौके थे ज़रूर। यहाँ पर एक साल में अगर देखें तो ऐसे मौके कई बार आए हैं। आप देखो पहले भी तेज़ी बनी थी, बहुत बड़ी रफ्तार थी, और ये वो लेवल से जहाँ पर मैंने लगातार कहा था कि अब मत खरीदना इसे। रीज़न देखो सिंपल थे कि कोविड के वक्त ना जो चीज़ें ये कंपनी बनाती है उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, खास करके डिवाइसेस की अगर हम बात करने चाहें, ऑक्सीमीटर की बात करें, ग्लूकोमीटर की बात करें, बीपी मीटर की बात करें, इनकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, इनकी काला बाजारी तक चल रही थी और भैया मुंह मांगे कीमत पर ये डिवाइसेस बिक रही थी कोविड के वक्त में। ऑक्सीमीटर हम सब जानते हैं कि भैया किस तरीके से उसकी तो डिमांड बढ़ ही गई थी, तो डिवाइसेस का जो इनका सेगमेंट था वो बहुत ही अच्छा ग्रो करना शुरू हो गया था वहां पर, जिसकी वजह से इनके जो रेवेन्यूज थे वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, प्रॉफिट भी देखे तो इनके बढ़ गए थे। लेकिन जाहिर सी बात है अब धीरे धीरे कोविड कम हो रहा है तो जो डिवाइसेस वाला इनका सेगमेंट है वहां पर थोड़ा सा कह सकते हो कि गिरावट देखने को मिलेगी, और वो देखने को मिला भी है। जैसे कि मोरपेन की मैं बात करने जाऊं तो मार्च क्वार्टर में कंपनी को 12 करोड़ का मुनाफा हुआ है, 12 करोड़ का, जो कम है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, क्योंकि पिछले क्वार्टर में 21 करोड़ से भी ज्यादा का प्रॉफिट था और पिछले साल 27 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था। तो प्रॉफिट में सीधे आ, मतलब सीधा प्रॉफिट इनका आधा हो गया पिछले साल के मुकाबले, उससे भी कम हो गया, और पिछले क्वार्टर के मुकाबले भी प्रॉफिट इनके कम हुए हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि रेवेन्यू इनके अच्छे हैं, रेवेन्यू तीन सौ साठ तीन सौ सत्तर करोड़ के आसपास है, जो पिछले, हालांकि पिछले क्वार्टर में 400 करोड़ के आसपास है, लेकिन फिर भी रेवेन्यू थोड़े से डिसेंट आप कह सकते हो वहां पर।
जब टूटना शुरू हुआ, देखो इससे पहले भी जब 35 का जो रेंज था वो एक अच्छे सपोर्ट के तौर पे काम कर रहा था, तो मैंने पहले भी कहा था कि अगर पैंतीस रुपए के नीचे, सॉरी 40 से 35 का जो लेवल है वहां पर मौके बन सकते हैं, तो वहां पर अगर खरीदारी के मौके मिले तो ही करेगा, लेकिन चालीस रुपए से ऊपर निकल जाए तब मत खरीदना इसको। यहाँ पर पाँच साल का ग्राफ देखो तो जब कोविड आया था तब तो हालत इसकी और ज़्यादा खराब थी, नौ रुपये का ये शेयर था, बढ़िया रफ्तार हमने देखी, सेवेंटी वन रुपीज़ तक गया। और हर कंपनी की यही कहानी थी, फार्मा कंपनियां कोविड के वक्त में भैया आग उगल रही थी। उसके बाद जाहिर सी बात है डिमांड में कमी आएगी तो शेयर में भी कमी आएगी। जिन लोगों ने जो शेयर कोविड के वक्त बेचे थे अब वो उनको खरीदेंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है डिमांड वहां पर आएगी, यहाँ पर कम हो जाएगी। तो सिंपल रूल ये चीज़ देखने को मिली थी कोविड के वक्त में। मोरपेन को लेकर अगर हम देखें तो कंपनी जो है वो एक स्मॉल कैप कंपनी है, छोटी कंपनी है, दो हज़ार दो सौ चालीस करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम बहुत कम है, ग्यारह लाख के आसपास के वॉल्यूम है, जो कि बहुत कम है। कोई ऐसी कंपनी जो चालीस रुपए के आसपास ट्रेड करे उसका ग्यारह लाख का वॉल्यूम कोई अच्छा वॉल्यूम नहीं होता है। यहाँ पर अगर मैं मोरपेन को लेकर बात करने जाऊँ तो मोरपेन में बेचने की सलाह कोई नहीं दे रहा है, मैं भी नहीं दूंगा। यहाँ पर अड़तीस परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदो और बासठ परसेंट लोग कह रहे हैं होल्ड करो। मैं इन दोनों से सहमत हूँ, ज़्यादातर सहमत मैं बासठ वाले से हूँ, क्योंकि देखो खरीदारी करिए तो बेचने की ज़रूरत नहीं है, बने रहो। लेकिन जहाँ तक बाइंग का वक्त की बात है, मेरे हिसाब से पैंतीस से चालीस का जो रेंज होगा वो खरीदारी के लिए अट्रैक्टिव रहेगा। यहाँ पर हम बात करने जाए मोरपेन, जैसे कि मैंने कहा कि कोविड में रेवेन्यू बढ़ गए थे इनके। आप देखो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी में आठ सौ पचास करोड़ के आसपास का रेवेन्यू था, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में वो एक हज़ार एक सौ अट्ठासी करोड़ पहुंचा और ट्वेंटी ट्वेंटी टू फाइनेंशियल year में वो एक हज़ार पाँच सौ पैंतालीस करोड़। तो रेवेन्यू में शार्प तेज़ी थी और प्रॉफिट में भी तेज़ी थी। जहां प्रॉफिट तैंतीस करोड़ का था फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी में, वो सत्तानवे करोड़ रहा ट्वेंटी ट्वेंटी वन में और टू में वन ज़ीरो वन करोड़। वो भी पिछले क्वार्टर में भैया थोड़े से ख़राब नतीजे आ गए, वरना और अच्छे आप जो रिजल्ट है वो एक्सपेक्ट कर सकते थे। मोरपेन के बारे में अगर हम देखें तो खरीदारी करने का सही मौका है कि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। अट्ठारह का इसका पी रेशियो जो सेक्टर पी चौंतीस से तो कम ही है, तो देखने में डेफिनेटली आपको ये शेयर सस्ता ज़रूर लग सकता है। और कोई भी रेड फ्लैग हालांकि अभी तक यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है। एफडी से अच्छा पैसा इसने बनाकर ज़रूर दिया है। डिविडेंड की मैं बात करूँ यहाँ पर तो कोई खास अट्रैक्टिव आपको डिविडेंड ये पे नहीं कर रहा है, अच्छा डिविडेंड पे नहीं कर रहा है। दो हज़ार दो में आखिरी बार पे किया था, उसके बाद कोई डिविडेंड इसने पे नहीं किया है। मोरपेन के बारे में देखें, शेयर होल्डिंग की बात करें तो शेयर होल्डिंग में यहाँ पर thirty eight point thirty eight percent की होल्डिंग है प्रमोटर के पास। म्यूचुअल फंड ने हाथ डाला ही नहीं है। वन पॉइंट ज़ीरो सेवन डोमेस्टिक के पास है, ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी सिक्स एफ के पास है। सबसे ज़्यादा होल्डिंग है 59.59 रिटेल और अदर पार्टीज के पास। उसमें से भी 37.52% की होल्डिंग रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है, बाकी की 22% के आसपास की जो होल्डिंग है वो अदर पार्टीज के पास हमें देखने को यहाँ पर मिल रही है। देखो मोरपेन लेबोरेटरीज, पहली चीज़ तो ये कि कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंपनी भी नहीं है कि आप ये मान के चलो कि भैया मैं यहाँ पर अच्छा खासा पैसा लगाऊंगा, मुझे अच्छा यहाँ पर रिटर्न मिल जाएगा। जी नहीं, इतनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंपनी नहीं है। ये वो कंपनी है जो लंबे समय बाद भी आपको इसी रेंज में घूमती हुई नजर आ सकती है। बीच बीच में ज़रूर इसका खून खोलेगा, ये भागेगा, फिर टूटेगा, फिर खून खोलेगा, फिर भागेगा, फिर टूटेगा, ये देखने को मिलेगा। मैं लॉन्ग टर्म के लिए मोरपेन को कभी भी सजेस्ट नहीं करूंगा। मेरे हिसाब से मोरपेन लेबोरेटरीज वो कंपनी है जहां पर आपको 35 से 40 का रेंज आएगा बाइंग के लिए, या फिर थोड़ा बहुत और नीचे करेक्ट भी हो सकता है अगर हालत और भी ज़्यादा ख़राब रहे आने वाले दौर में, तो ये वो कंपनी है जो करेक्ट हो सकती है फ्यूचर में। लेकिन ये, ये चीज़ भी है कि अगर 50 से 55 का रेंज आता है तो वहाँ पर एक बार के लिए प्रॉफिट लेना चाहिए और एग्जिट कर जाना चाहिए। मोरपेन को लेकर अभी भी कहूँगा खरीदारी करी है, बने रहिए, लेकिन अगर तेज़ी आती है कभी भी यहाँ पर और 45 से 50 का जो जोन आता है वहाँ पर, वो प्रॉफिट बुकिंग का जोन है, वहाँ से एग्जिट करने में ही भलाई होती है। और जो बाइंग का जोन है वो 35 से 40 रुपए की रेंज का है, वो इनिशियल बाइंग का है। अगेन हालत और ज़्यादा ख़राब रहे तो ये 35 से भी नीचे जा सकता है आने वाले दिनों में, अगर ख़राब रहे तो, मार्केट की कंडीशन और ख़राब रही तो ठीक है, अगर हम बेयर मार्केट की तरफ गए तो ठीक है, वरना तो मेरे हिसाब से 35 से नीचे ये नहीं जाना चाहिए। ओवरऑल इतना ही कहूँगा मोरपेन को लेकर कि जल्दबाजी मत करिएगा यहाँ पर खरीदारी को लेकर। कंपनी उतनी भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है कि आप एक बहुत बड़ा निवेश कर ले, हल्का फुल्का अगर आप निवेश करना चाहे तो कर सकते हैं यहाँ पर, लेकिन समय समय पर प्रॉफिट बुकिंग लेते रहिएगा, क्योंकि ये जब भागता है और जब टूटता है तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके के फॉर्मेशन यहाँ पर बनते हैं। पेनी स्टॉक भी रह चुका है ये, 2013 में ये 2 रुपये 3 रुपये के आसपास भी ट्रेड कर चुका है, तेज़ी भी अब बनी थी और टूटा भी है, तो संभल के जरूर रहिएगा यहाँ पर। कंपनी अच्छी है, अच्छी कंपनी है, लेकिन देखते हैं कि जिस जो चीज़ें ये बनाती है उसकी डिमांड कोविड जितनी अभी नहीं है, ठीक है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आए हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और मोरपेन लेबोरेटरीज के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.